Madhya Pradesh में सत्तावीस सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर कांग्रेस और बीजेपी ने कमर कस ली है। दोनों पार्टियों का खासा फोकस Gwalior चंबल संभाग की 16 सीटों पर है। इसलिए जहां राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया और सीएम शिवराज सिंह चौहान ने Gwalior चंबल संभाग में तीन दिन तक डेरा जमाया था, वहीं अब कांग्रेस ने भी अपने वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह को मैदान में उतार दिया है। वो कांग्रेस के लिए प्रत्याशियों की तलाश कर रहे हैं।
मंगलवार को दिग्विजय ने तीन संभावित प्रत्याशियों से मुलाकात की। चंबल संभाग में आगामी उपचुनाव को लेकर Gwalior कांग्रेस अपने प्रत्याशियों की तलाश में जुट गई है। राज्यसभा सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह मंगलवार को Gwalior पहुंचे, जहां रेलवे स्टेशन पर दिग्विजय सिंह का कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। इसके बाद दिग्विजय सिंह ने तीन संभावित प्रत्याशियों के घर जाकर उनसे बंद कमरे में मुलाकात की। Gwalior दौरे पर पहुंचे दिग्विजय सिंह ने शिवपुरी से पोहरी से संभावित प्रत्याशी हरिवल्लभ शुक्ला, Gwalior विधानसभा क्षेत्र से संभावित प्रत्याशी संत कृपाल सिंह और गोहद विधानसभा क्षेत्र से संभावित प्रत्याशी देवाशीष जरारिया से उनके घर जाकर मुलाकात की और विधानसभा उपचुनाव की रणनीति पर चर्चा की। Gwalior से सनी गांगुली की रिपोर्ट।